संग्राम पर अखिलेश महरबान, चौथी बार मिली जिले की कमान, पांच बार विधान सभाच चुनाओ वा एक बार MLC वा एक बार लड़े लोग सभाच चुनाओ, पहली बार चिलकार वा दूसरी बार फेफना से बने विधायक, समाजवादी पार्टी ने आखरकार विधा विधायक संग्राम सिंह यादव को बलिया के जिलाध्यक्ष की कुर्सी पर बैठा ही दिया, राजनीती गलियारों में चर्चा का विशय ये है कि सपा के राष्टी अध्यक्ष अखलेश यादव विधायक संग्राम सिंह यादव पर महरबान है, वैसे ही संग्राम यादव से अखलेश यादव का पारिवारिक रिष्टे बताया जाते हैं सपा जिलाध्यक्ष राजमंगल यादव के निधन के बाद लगभग 21 दिनों तक जिलाध्यक्ष के बिना समाजवादी पार्टी चल रही थी आगामी लोगसभा चुनाव को देखते हुए सपा के राष्टे अध्यक्ष ने एक बार फिर फेफना विधायक संग्राम सिंग्यादव को जिले की कमान सौंपी है वैसे 33 वर्षों से संग्राम सिंग्यादव राजमीती में सक्रिये हैं पहली बार वो 1991 में कोपा चिट विधान सभा से चुनाव लड़े लेकिन चुनाव में सफलता नहीं मिली उसके बाद 1993 में वो चिलकहर विधान सभा शेत्र से सपा और बस्पा गठवंदन से चुनाव लड़े और पहली बार वो विधायत बने उसके बाद वो 2002 में सपा के जिलाध्यक्ष बने अखिलेश और मुलायम सरकार में भी वो जिलाध्यक्ष रहे उसके बाद वो 2005 में MLC का चुनाव लड़े जिसमें उन्हें सफलता नहीं मिली उसके बाद 2009 में बलिया लोकसभा सीट से लोकसभा का चुनाव लड़े जिसमें उन्हें सफलता नहीं मिली उसके बाद 2012 और 2017 में विधान सभा चुनाव लड़े उसमें भी उन्हें हार का मुँ देखना पड़ा उसके बार 2022 में वो फिर एक बार फेफना विधान सभा से विधायक बने उसके बार 2024 में उन्होंने एक बार फिर सपा के जिलाध्यक्ष की कुर्सी हासिल कर ली है मुलायम व अखिलेश के करीबी है संग्राम बलिया जिले में राजनीती में अलग पहचान बनाने वाले संग्राम सिंह यादव का नाम कोई छोटा नहीं बल्कि सपा के राजनीती में बड़ा नाम है वो कभी मुलायम सिंह यादव के करीबी रहे तो वहीं आज अखिलेश यादव के अती करीबी नेताओं में इनका नाम आता है लखनव में सपा के राजनीतिक गलियारों में चर्चा का विशय ये है कि सपा के राष्ट्र यध्यक्ष खिलेश यादव ने लोकसभा चुनाओ के दृष्टिक कोर से संग्राम यादव का जिलाध्यक्ष के पद पर सेलेक्शन किया है वैसे की अनुभवी नेता माने जाते हैं अब संग्राम के उपर गठबंदन को मजबूत करने की एक बड़ी जिम्मेदारी है ऐसे में बलिया में तीन लोकसभा सीट है जिसमें कुल साथ विधान सभा है बलिया लोकसभा सीट से जिले की तीन विधान सभाएं फेफना बलिया वा बरिया महत्तपोनम आने जाते हैं सलेमपुर लोकसभा सीट से तीन विधान सभाओं बास डीय सिकंदरपुर वबिलथरा रोट वब उसी तरह से घुसी लोकसभा सीट से रसड़ा विधान सभा शामिल है ऐसे में सातों विधान सभाओं में सपाओं में द्वार को जिताना संग्राम सिंग्यादव के लिए एक बड़ी चुनावती होगी जाने कब-कब लड़ें चुनाव वुधायक संग्राम सिंग्यादव 1991 में कोपा चीट 1993 में चिलकहर 2012 और 2017 वा 2022 में फेफना विधान सभा से चुनाव लड़े वही 2005 में विधान परिशद वा 2009 में लोग सभा चुनाव लड़े बलिया से रोशन जैसवाल की एक रिपोर्ट